Hello guys, my name is Shibu Mishra, welcome to my YouTube channel. Hope करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं top engineering colleges in Hyderabad. जैसा कि आप जानते हैं, हमारे चैनल पर अभी एक सीरीज चल रही है जिसमें हम जितने भी इंडिया के स्टेट्स हैं या जितने भी स्पेसिफिक रीजन हैं वहाँ के हम सब टॉप इंजीनियरिंग कॉलेजेस के ऊपर वीडियो बना रहे हैं, जिससे एक बच्चों को आइडिया लग जाएगा कि जिस भी स्टेट्स में वो रह रहे हैं वहाँ के टॉप इंजीनियरिंग कॉलेजेस कौन कौन से हैं, जिसमें हम प्राइवेट गवर्नमेंट दोनों इंजीनियरिंग कॉलेज के बारे में मेनली हम सब वहाँ पर बात करते हैं। तो इससे पहले मैं दिल्ली, बैंगलोर और महाराष्ट्र जैसे जगहों के ऊपर पहले से टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज कौन है वहाँ के, उस पर मैंने वीडियो बना के रखा हुआ पहले से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड इससे पहले मैंने कुछ दिन पहले आपको कम्युनिटी पोस्ट डाला था जिसमें मैंने बच्चों से पूछा था कि नेक्स्ट जो मैं टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज के ऊपर वीडियो बनाऊंगा आपको किस स्टेट्स के ऊपर जानना है। तो मैक्सिमम बच्चों ने हैदराबाद के लिए वोट किया था। तो ये वीडियो आ चुकी है जिसमें हम बात करने वाले हैं top ten engineering colleges in Hyderabad. And यहाँ पे जो मैं कॉलेज की बात करने वाला हूँ ये आपके प्राइवेट कॉलेज भी होंगे और गवर्नमेंट कॉलेज भी होंगे, बट जो मैं कॉलेज आपको यहाँ पे बता रहा हूँ ये आपके other than I I T, N I Ts and triple I Ts हैं, क्योंकि मैक्सिमम बच्चों को पता रहता है कि I I Ts, N I Ts and triple I Ts ये टॉप कॉलेज हैं, बट जो उनके अलावा जो कॉलेज बच जाते हैं जिसमें कुछ गवर्नमेंट कॉलेज हो जाते हैं या जो मेनली प्राइवेट कॉलेज हो जाते हैं, उसके बारे में मेनली यहाँ पे हम बात करेंगे। इस वीडियो में हम उनकी ट्यूशन फी, क्या फीस स्ट्रक्चर है वहाँ की, क्या प्लेसमेंट्स हैं, क्या हाईएस्ट पैकेज है, क्या एवरेज पैकेज है, उनकी रैंकिंग क्या है, इसके बारे में और भी कुछ बेसिक डिटेल्स है, जैसे कि स्टेब्लिश कब हुआ था वो कॉलेज, क्या इंस्टीट्यूट टाइप है, क्या लोकेशन है, इस पर हम सब मेनली हम सब बात करेंगे। मीन्स हम सब सारे कॉलेज का एक क्विक रिव्यू लेंगे जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपके लिए कौन सा कॉलेज बेटर रहेगा। एंड ऐसे बहुत सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहते हैं, तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो हमारा लिस्ट में पहला कॉलेज है वो है J N T U H college of engineering, means Jawaharlal Nehru technological university Hyderabad. बात करें इस कॉलेज का एस्टेब्लिश्ड ईयर का, तो ये कॉलेज 1965 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था, काफ़ी पुराना कॉलेज है। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज है। लोकेशन देखें इस कॉलेज का तो हैदराबाद है। कैंपस एरिया का बात करें तो 89 एकर्स का काफ़ी बड़ा कैंपस एरिया है एंड इसका इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी डिसेंट है। रैंकिंग्स की बात करें तो एन I R F engineering में इसको 62 रैंकिंग दी गई है जो कि 2021 का है। यहाँ पे मैं जितनी भी आपको एन I R F ranking बताऊंगा सारे 2021 के हैं। एग्जाम्स का बात करें कि बहुत सारे बच्चों को डाउट था कि मैं शुरू शुरू में ऐसे वीडियो बना था कॉलेज के ऊपर जिसमें मैंने एग्जाम्स के बारे में बात नहीं किया था कि वो कौन सा एग्जाम देना पड़ेगा कि आप उस कॉलेज में जा सकते हैं, बट मैं आपसे आपको बताने वाला हूँ कि आप कौन सा एग्जाम दोगे देन कॉलेज में आपका एडमिशन हो सकता है। एंड एग्जाम का बात करें कि आपको कौन सा एग्जाम देना होगा इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए, देन आपको ts eamcet का एग्जाम देना होगा। फुल फॉर्म का बात करें तो Telangana state engineering agriculture and medical common entrance test, इस एग्जाम को आपको देना पड़ेगा एंड इसके रैंक के बेसिस पे आपको ts eamcet काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा, उसके बाद ही आपको ये कॉलेज अलॉट होगा। मीन्स आपका यहाँ पे जेईई मेंस के बेसिस पे एडमिशन नहीं होता है। बात करें ट्यूशन फी का, अगर आप बीटेक कोर्स करना चाहते हैं देन आपका इक्कीस हज़ार पाँच सौ लगेगा पर ईयर यहाँ पे ट्यूशन फी। एंड अगर आप ड्यूल डिग्री करना चाहते हैं बीटेक प्लस एम एस देन आपको अड़तीस हज़ार पाँच सौ लगेगा आपका यहाँ पे ट्यूशन फी पर ईयर। ये आपका ट्यूशन फी है, हॉस्टल मेस आपका अलग से लगेगा। प्लेसमेंट्स की बात करें इस कॉलेज का तो हाईएस्ट पैकेज देखा अगर इस कॉलेज का तो 41 एल पी है एंड एवरेज पैकेज की बात करें इस कॉलेज का तो वो है 9 एल पी है। प्लेसमेंट्स वाइज ये कॉलेज काफ़ी सही है। प्लेसमेंट आप देख सकते हैं एवरेज पैकेज 9 एल पी का, मीन्स जो मैक्सिमम बच्चे अच्छी कंपनी में प्लेस्ड हो जाते हैं। जो हमारे लिस्ट में दूसरा कॉलेज है वो है university college of engineering osmania university. बात करें इस कॉलेज के स्टेब्लिशमेंट का तो आपका कॉलेज 1929 में स्टेब्लिश्ड हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो गवर्नमेंट कॉलेज है एंड कैंपस एरिया देखिए इस कॉलेज का तो 200 एकर्स का काफ़ी बड़ा कैंपस एरिया है इसका।
रैंकिंग की बात करें तो एन आई आर एफ इंजीनियरिंग में इसको 132 रैंकिंग दी गई है जो कि 2021 का है। एग्जाम का बात करें तो सेम आपको यहाँ पे ts eamcet के थ्रू आपको यहाँ पे एडमिशन मिलेगा एंड उसके बाद आपको ts eamcet काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। ट्यूशन फी का बात करें तो 28 के मीन्स आपका 28,000 आप पर ईयर ट्यूशन फी आपका यहाँ पे लगेगा। उसके बाद आपको हॉस्टल और मेस अलग से देना पड़ेगा। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का 23 एल पी ए है एंड एवरेज पैकेज की बात करें तो 8 एल पी ए है। एंड इस कॉलेज का प्लेसमेंट काफ़ी सही है एंड इसको आप एक अच्छा ऑप्शन मान सकते हैं। अब जो हमारा लिस्ट में अगला कॉलेज है वो है Chaitanya Bharati institute of technology, जिसको CBIT के नाम से जाना जाता है। बात करें इस कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट का तो ये आपका कॉलेज 1979 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है एंड कैंपस एरिया की बात करें तो 50 एकर्स का कैंपस एरिया है इसका। रैंकिंग्स में बात करें तो एन आई आर एफ इंजीनियरिंग में इसको 133 रैंकिंग दी गई है। एग्जाम का बात करें मोड ऑफ एडमिशन का कि आप कौन सा एग्जाम दीजिएगा देन इसमें जा सकते हैं, तो यहाँ पे आप दो एग्जाम के थ्रू यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। पहला ts eamcet जो तेलंगाना स्टेट का खुद का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है उसके बेसिस पे, जिसमें आपकी 70% सीट्स इस एग्जाम के थ्रू फिल की जाती हैं। एंड जो दूसरा एग्जाम है वो है जेईई मेंस का, जिसके थ्रू आपका 30% सीट्स यहाँ पे फिल किया जाता है। एंड इन एग्जाम के रैंक के बेसिस पे आपको इंस्टीट्यूशनल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ता है जो खुद की कॉलेज की होती है, ना कि यहाँ पे आपका जोसा एंड सीसेप के थ्रू काउंसलिंग होता है। तो मीन्स आपको इंस्टीट्यूशनल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना होगा, उसके ही बेसिस पे आपका यहाँ पे एडमिशन होगा। ट्यूशन फी का बात करें तो 1.42 एल पी ए है पर ईयर आपका यहाँ पे ट्यूशन फी लगेगा, ये हॉस्टल में सबका अलग से लगेगा। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का 43 एल पी है जो कि माइक्रोसॉफ्ट द्वारा ऑफर किया गया था एक स्टूडेंट को। एवरेज पैकेज की बात करें इस कॉलेज का तो 7.8 एल पी है जो कि अराउंड 8 एल पी के करीब में यहाँ का एवरेज पैकेज है। तो ये भी कॉलेज काफ़ी सही है आपका। जो हमारे लिस्ट में दूसरा कॉलेज है वो है V N R Vighna Jyoti institute of engineering and technology. बात करें इस कॉलेज के एस्टेब्लिशमेंट का तो ये कॉलेज 1995 में एस्टेब्लिश्ड हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है एंड कैंपस एरिया देखिए इस कॉलेज का तो 21 एकर्स का कैंपस एरिया है इसका। रैंकिंग्स की बात करें तो एन आई आर एफ इंजीनियरिंग में इसको 135 रैंकिंग दी गई है। एग्जाम का बात करें कि आप कौन सा एग्जाम दीजिएगा इस कॉलेज में जाने के लिए, देन आपको यहाँ पे ts eamcet और जेईई मेन दोनों के बेसिस पे यहाँ पे आपका एडमिशन होता है। ts eamcet के थ्रू 70% सीट्स फिल की जाती हैं और जेईई मेन के बेसिस पे यहाँ की 30% सीट्स फिल्ड होती हैं। उसके बाद आपको इंस्टीट्यूशनल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ता है, जिसके बाद आपका यहाँ पे सीट अलॉट हो जाता है। ट्यूशन फी का बात करें तो 1.43 एल पी यहाँ का ट्यूशन फी है। इसके बाद आपका हॉस्टल और मेस अलग से लगेगा। प्लेसमेंट्स की बात करें इस कॉलेज का तो हाईएस्ट पैकेज देखें अगर इस कॉलेज का तो 31.5 एल पी है जो कि 2021 का है, जो कि अमेजॉन द्वारा ऑफर किया गया था। एवरेज पैकेज की बात करें तो 7 से 8 एल पी के बीच में यहाँ का एवरेज पैकेज वेरी करता है। एंड अब जो हमारा अगला कॉलेज है वो है वर्धमान कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग, जो कि 1999 में स्टैब्लिश्ड हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है एंड कैंपस एरिया देखिए इस कॉलेज का तो 15 एकर्स का इसका कैंपस एरिया है। रैंकिंग्स की बात करें तो एन आई आर एफ इंजीनियरिंग में इसको 141 रैंकिंग दी गई है जो कि 2021 का है। एग्जाम का बात करें तो यहाँ पे आपका सिर्फ ts eamcet के थ्रू आपका यहाँ पे एडमिशन होता है, ना कि जेईई मेंस के बेसिस पे। ट्यूशन फी का बात करें तो 1.25 एल पी ए यहाँ का आपका ट्यूशन फी लगेगा पर ईयर एंड इसके अलावा आपका हॉस्टल और मेस फी अलग से लगेगा। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का 14 एल पी है एंड एवरेज पैकेज का बात करें तो 4.95 एल पी है जो कि अराउंड 5 एल पी के करीब में यहाँ का एवरेज पैकेज है।
जो हमारे लिस्ट में अगला कॉलेज है वो है CVR college of engineering, जो कि 2001 में स्टैब्लिश हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है। एंड लोकेशन देखिए इस कॉलेज का तो इब्राहिमपट्टनम में आपका ये कॉलेज सिचुएटेड है। कैंपस एरिया का बात करें तो 33 एकर्स का काफ़ी बड़ा कैंपस एरिया है इसका। रैंकिंग्स की बात करें तो एनआईआरएफ इंजीनियरिंग में इसको 155 रैंकिंग दी गई है, जो कि 2021 का है। एग्जाम का बात करें तो यहाँ पे आपका ts eamcet और jee mains दोनों के बेसिस पे आपका यहाँ पे एडमिशन हो जाता है। उसके बाद आपको इंस्टीट्यूशनल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ता है। ट्यूशन फी का बात करें तो 1.2 एलपीए यहाँ का ट्यूशन फी है। इसके अलावा आपका हॉस्टल और मेस फी आपको अलग से देना पड़ेगा। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का 30.5 एलपीए है, जो कि अमेजॉन द्वारा ऑफर किया गया था। एंड एवरेज पैकेज का बात करें तो 5.5 एलपीए है। अब जो हमारा अगला कॉलेज है वो है GRIET Hyderabad, जो कि 1997 में स्टैब्लिश्ड हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है। एंड कैंपस एरिया देखिए इस कॉलेज का तो 24 एकर्स का कैंपस एरिया है। बात करें रैंकिंग्स का तो एनआईआरएफ इंजीनियरिंग में इसको 165 रैंकिंग दी गई है, जो कि 2021 का है। एग्जाम का बात करें तो यहाँ पे आपका ts eamcet और jee mains दोनों के बेसिस पे आपका यहाँ पे एडमिशन हो जाता है। मीन्स आपका ts eamcet के थ्रू, जो कि तेलंगाना स्टेट का खुद का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट है, उसके बेसिस पे आपका यहाँ पे 70% सीट्स फील्ड होता है। एंड jee mains के थ्रू आपका यहाँ पे 30% सीट्स फील्ड किया जाता है। बात करें ट्यूशन फी का तो 1.3 एलपीए यहाँ का ट्यूशन फी है। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का 33 एलपीए है, जो कि अमेजॉन द्वारा ऑफर किया गया था। एंड एवरेज पैकेज का बात करें तो 4 एलपीए है। एंड जो हमारे लिस्ट में अगला कॉलेज है वो है CMR college of engineering and technology, जो कि 2002 में स्टैब्लिश हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है। एंड कैंपस एरिया देखिए इस कॉलेज का तो 10 एकर्स का इसका कैंपस एरिया है। रैंकिंग्स की बात करें तो एनआईआरएफ इंजीनियरिंग में इसको 251 रैंकिंग दी गई है, जो कि 2021 का है। एग्जाम का बात करें, मीन्स मोड ऑफ एडमिशन का बात करें कि आपके यहाँ कैसे एडमिशन हो सकता है, देन आप यहाँ पे ts eamcet के थ्रू यहाँ पे इंट्रेंस एग्जाम है जिसके थ्रू आप यहाँ पे एडमिशन ले सकते हैं। एंड दूसरा जो है मैनेजमेंट कोटा, यहाँ पे आपका एडमिशन जो है मैनेजमेंट कोटा के भी बेसिस पे हो सकता है। बात करें ट्यूशन फी का तो 1 एलपीए यहाँ का ट्यूशन फी है, पर ईयर जो आपका लगेगा 1 लाख यहाँ पे। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का 22.5 एलपीए है, जो कि अमेजॉन द्वारा ऑफर किया गया था। एंड एवरेज पैकेज की बात करें तो 4.5 से लेकर 5 लाख के बीच में वेरी करता है। एंड जो हमारा लिस्ट में अगला कॉलेज है वो है bits hyderabad. अब बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट आ रहा होगा कि इस कॉलेज को मैंने इतने लास्ट में क्यों रखा है, बट उसके कुछ रीजंस है जो कि आपको थोड़ी देर में भी पता चल जाएगा। पहले मैं इस कॉलेज का आपको डिटेल्स समझा दे रहा हूँ, उसके बाद मैं रीजंस बताऊंगा कि इस कॉलेज को मैंने इतने लास्ट में क्यों पुट किया हुआ है। बात करें इस कॉलेज के डिटेल्स का तो ये कॉलेज आपका 2008 में स्टेब्लिश हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है। एंड कैंपस एरिया देखिए इस कॉलेज का तो 200 एकर्स का काफ़ी बड़ा कैंपस एरिया है। एंड बात करें इसके इंफ्रास्ट्रक्चर का तो वो भी काफ़ी डिसेंट है। रैंकिंग्स की बात करें तो जो बिट्स पिलानी का रैंकिंग है वही कंसिडर किया जाता है bits hyderabad का भी। जैसा कि आप जानते हैं बिट्स पिलानी जो है ब्रांचेज हैं, bits hyderabad और बिट्स गोवा इसके ब्रांचेज हैं, इस कारण से इनकी कोई सेपरेट रैंकिंग नहीं है। जो बिट्स पिलानी की रैंकिंग होती है वही कंसिडर किया जाता है bits hyderabad की भी रैंकिंग में। एग्जाम का बात करें तो सेम आपका बिटसेट के थ्रू यहाँ पे आपका एडमिशन हो जाएगा। उसके बाद आपको बिट्स काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा सीट अलॉटमेंट के लिए। ट्यूशन फी का बात करें तो 5.6 लाख आपका यहाँ पे पर ईयर ट्यूशन फी लगेगा, अराउंड 6 लाख के करीब है यहाँ का आपका ट्यूशन फी। मीन्स अगर 4 ईयर का बीटेक आपका देखा जाए तो 24 लाख के अराउंड में आपका सिर्फ यहाँ पे ट्यूशन फी लगेगा बीटेक में पढ़ने के लिए। इसके बाद आपका हॉस्टल मेस फी जो है वो आपका अलग से लगेगा। अगर टोटल देखा जाए आपका हॉस्टल मेस और ट्यूशन फी मिला के तो अराउंड 30 लाख के करीब में आपका यहाँ पे सिर्फ बीटेक पड़ेगा 4 ईयर का, तो काफ़ी ज़्यादा है। प्लेसमेंट्स की बात करें तो हाईएस्ट पैकेज इस कॉलेज का 43.3 LPA है एंड एवरेज पैकेज देखिए इस कॉलेज का तो 14.92 LPA, अराउंड 15 LPA के करीब में है। अब प्लेसमेंट्स तो काफ़ी सही है बट इतना चौंकने का जरूरत नहीं है क्योंकि आपका यहाँ पे फी भी बहुत ज़्यादा लग रहा है, अराउंड 30 लाख के करीब आपका यहाँ पे सिर्फ बीटेक का फी लग जाएगा। एंड बात करें रीजन का यहाँ पे लास्ट में रखने का, तो वो रीजन है सिर्फ इसका ट्यूशन फी का। ट्यूशन फी जितने भी मैंने अभी कॉलेजेस बताए उसका max to max tuition fee 1.5 lakh के करीब में गया हुआ है। एंड प्लेसमेंट्स देखिए तो कुछ खास आपको डिफरेंस नहीं मिलेगा हाईएस्ट पैकेज में। एवरेज पैकेज में आपको डिफरेंस दिख रहा है कि इसका 15 LPA एंड जो बाकी मैंने कॉलेजेस बताया उसका 5 से लेकर 10 LPA के बीच में है। बट जो यहाँ पे आप फी देख रहे हो वो भी काफ़ी ज़्यादा हाई अदर कॉलेजेस के मुकाबले में। 30 लाख मतलब मीन्स जो मिडिल क्लास के बच्चे हैं वो तो अफोर्ड कर ही नहीं सकते इस कॉलेज को। इस कारण से इतने वाइड रेंज के लिए कॉलेज है ही नहीं कि मैक्सिमम बच्चे इस कॉलेज में जा सके। इस कारण से मैंने फी के बेसिस पे इसको मैंने इसमें लास्ट में रखा हुआ है कि फीस का काफ़ी ज़्यादा है। बात करें जो हमारा लास्ट कॉलेज है इस लिस्ट में तो वो है JB institute of engineering and technology, जो कि 1997 में स्टेब्लिश हुआ था। इंस्टीट्यूट टाइप की बात करें तो प्राइवेट कॉलेज है। एंड कैंपस एरिया देखिए इस कॉलेज का तो 27 एकर्स का इसका कैंपस एरिया है। रैंकिंग की बात करें तो NIRF engineering में इसको अभी रैंकिंग नहीं दी गई है। एंड एग्जाम का बात करें कि आप कौन सा एग्जाम दीजिएगा इस कॉलेज में जाने के लिए, देन आपको ts eamcet का एग्जाम देना होगा जो कि तेलंगाना स्टेट का कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है। बात करें ट्यूशन फी का तो 96,000 के अराउंड में आपका यहाँ पे ट्यूशन फी लगेगा पर ईयर एंड उसके बाद आपका हॉस्टल और मेस फी अलग से लगेगा। प्लेसमेंट्स रिकॉर्ड अभी हमारे पास इसका अवेलेबल नहीं है क्योंकि बहुत जगह इसका प्लेसमेंट कभी 9 लाख दिखा रहा है, कभी 13 LPA दिखा रहा है। इस कारण से मैं इसका प्लेसमेंट अभी ढूंढ नहीं पाया हूँ, बट अगर किसी बच्चे को पता है देन मुझे कमेंट करके वो बता सकता है। एंड यहाँ पे मैंने डिटेल में जितने भी कॉलेजेस थे हैदराबाद के उसके बारे में मैंने आपको अच्छे से समझा दिया है, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आपको कौन सा कॉलेज आपके लिए बेटर रहेगा। एंड अगर आप चाहते हैं कि आप जिस स्टेट्स में रह रहे हैं वहाँ के कॉलेज के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं कि वहाँ का कौन से टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज है, देन आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। एंड होप करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.